बैंगन के भरते को ना आज हम बहुत ही सिंपल से तरीके से बनाएंगे, लेकिन बन के ये इतना टेस्टी तैयार होता है कि कोई विश्वास ही नहीं करेगा कि इसे आपने घर में बनाया है। जी हाँ, ये बहुत ज़्यादा टेस्टी और डिलीशियस बनता है। बनाना बहुत आसान है। पूरी रेसिपी को एंड तक देख के अच्छे से समझ लीजिए, जिससे कि जब आप इसे किसी को भी सर्व करें तो वो ना सिर्फ तारीफ़ करें बल्कि आपसे रेसिपी भी पूछेंगे। तीन मैंने लिए हैं मीडियम साइज़ के प्याज और तीन मीडियम साइज़ के टमाटर, और ये मैंने बैंगन लिया है, करीब आधा किलो के आसपास बैंगन लेना है। बैंगन को अच्छे से धो के वॉश कर लिया। अब बैंगन जो होता है ना, उसमें बहुत सारे कीड़े हो सकते हैं, इसलिए अच्छे से चारों तरफ से चीरा लगा के चेक कर लेंगे बैंगन को अंदर से कि उसमें कोई कीड़ा तो नहीं है। ये देखिए, मैंने अच्छे से चीरा लगा के चेक कर लिया है। चीरा लगाने के दो फ़ायदे होते हैं, कीड़े भी चेक हो जाते हैं, दूसरा रोस्टिंग करते वक्त बैंगन फटता नहीं है, इसलिए हमेशा चीरा लगा के ही बैंगन को रोस्ट करिए। और अंदर से रोस्टिंग भी ना एकदम बराबर होती है, बहुत अच्छा स्मोकी फ्लेवर आता है। टमाटरों पे भी मैंने चार चीरे लगा दिए हैं। इसे लगाने से टमाटर की जो स्किन होती है ना, रोस्टिंग के बाद अच्छे से रिमूव हो जाती है। देखिए ऊपर का हिस्सा भी रिमूव कर दिया है। और जो प्याज लिया है उसमें भी चार चीरे लगा दिए, जिससे कि प्याज अंदर से बिल्कुल बढ़िया तरीके से रोस्ट हो जाए। अब बैंगन पे सरसों का तेल लगा दिया, प्याज टमाटर अच्छे से सरसों के तेल से पॉलिश कर दिए हैं। इससे बहुत ही अच्छा फ्लेवर आएगा भरते के अंदर, ये एक ट्रिक है। साथ ही स्किन निकालने में बहुत आसानी होती है। अब मैंने गैस तंदूर के ऊपर बैंगन को रोस्ट करने रखा है तेज़ आंच पे, और टमाटर प्याज को भी तेज़ आंच पे तंदूर में रोस्ट करेंगे, लेकिन ये स्लो रोस्टिंग होती है। आप चाहे तो डायरेक्ट गैस की फ्लेम पे भी रोस्ट कर सकते हैं या कोयला रख के गैस के ऊपर रोस्ट कर सकते हैं। बैंगन को मैंने डायरेक्ट जाली के ऊपर लास्ट में रोस्ट किया है, उससे देखिए स्किन एकदम जल जाएगी और आसानी से अपने आप जो है स्किन उसकी पील होने लग जाती है। ये देखिए एकदम बढ़िया तरीके से बैंगन रोस्ट हो गया है और जो स्किन है वो अपने आप निकल के बाहर आ रही है। आपको ठंडे पानी में बैंगन को डालने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है। यूजुअली बर्फ़ के पानी में बैंगन डाल देते हैं, उससे जो टेस्ट होता है ना उतना अच्छा नहीं आता बाद में। तो रोस्टिंग का फ्लेवर बना रहेगा, आपको पानी में डालने की ज़रूरत नहीं है। टमाटर भी मैंने अच्छे से पील कर दिए हैं। ये देखिए अब मैंने ये फूड चॉपर लिया है, वेजिटेबल चॉपर। इसके अंदर टमाटर प्याज डाल के अच्छे से हम इसको कीमा में कन्वर्ट कर देंगे सब्जियों को। तो दोनों टमाटर और प्याज एकदम बारीक कीमा करना है हमको। बहुत अच्छे से रोस्ट हो गए हैं, फ्लेवर्स तो बहुत अच्छे आएंगे। और कीमा कर लेने से एकदम महीन आपको इसको पीसना है, मिक्सी के अंदर नहीं पीस के पेस्ट बनाना है। सिर्फ हमने इसको जैसे ग्रेटर कद्दूकस करते हैं उतना हमने इसका कीमा बनाया है। तो फूड प्रोसेस अगर नहीं है तो चक्कू से एकदम बारीक कीमा बना लीजिए। ये देखिए इस तरीके से कीमा बनके रेडी हो गया है। प्याज और टमाटर का बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है। बिल्कुल इसी तरीके से बनाया कीजिए सब्जियों में, रियली में बहुत गज़ब का फ्लेवर आता है।
ये देखिए प्याज टमाटर का कीमा रेडी है। बिल्कुल इसी तरीके से बैंगन को भी फूड चॉपर में, वेजिटेबल चॉपर में डाल के हम कीमा कर लेंगे। एकदम महीन कीमा हो जाता है, पेस्ट नहीं बनता है, कीमा टाइप का रहता है, थोड़ा सा दरदरा रहता है, थोड़े बहुत पीसेस रहते हैं जो बहुत अच्छे लगते हैं। आप चाहें तो चक्कू से भी काट सकते हैं, लेकिन बारीक काटना है एकदम। मिक्सी में पेस्ट नहीं बनाना है, नहीं तो बिल्कुल भी अच्छा स्वाद नहीं आएगा। ये देखिए बैंगन जो है ना, इसमें बहुत अच्छा स्मोकी फ्लेवर आता है। आपको बैंगन छीलने के लिए पानी में डालने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है। ऑयल लगाने से स्किन अपने आप सेपरेट हो जाती है। अब एक पैन में दो बड़े चम्मच सरसों का तेल डाल के तेल को धुआं आने तक तेज़ गर्म करेंगे। सरसों के तेल को तेज़ गरम करने से जो उसकी महक होती है सरसों की, वो कम हो जाती है। साथ ही साथ इसमें मैं थोड़ा सा नमक भी ऐड करती हूँ। इसे कहते हैं सरसों के तेल को फाड़ना। उससे जो तेल की अलग सी जो महक होती है वो खाने में नहीं आती है और बहुत ही टेस्टी लगता है सरसों के तेल में बना हुआ खाना। ये देखिए तेल को हल्का सा पका लिया नमक डाल के। अब इसके अंदर सबसे पहले मैंने डाला है जीरा करीब एक चम्मच। साथ ही में इसके अंदर मैंने ये पेस्ट बनाया था, लाल सूखी हुई मिर्ची और गार्लिक का दो चम्मच पेस्ट डाल दिया है। कुछ भी नहीं किया मैंने, सिर्फ सूखी लाल मिर्ची और जो लहसुन होता है उसे मिक्सी में पीस लिया थोड़ा सा ऑयल डाल के, और ये पेस्ट तैयार हो जाता है। इसको आप फ्रिज में बना के रख सकते हैं और इस्तेमाल करिए अपनी कुकिंग में, खाने का फ्लेवर बहुत अच्छा आता है। ये देखिए मैंने प्याज और टमाटर का जो कीमा बनाया था वो भी इसमें डाल दिया है। ये देखिए बैंगन के भरते में मैं बहुत ज़्यादा आप मसाले देखेंगे कि मैं नहीं डाल रही हूँ, लेकिन baingan ka bharta थोड़ा सा जब तक स्पाइसी ना हो वो अच्छा नहीं लगता है, इसलिए हमने इसमें चिली और गार्लिक का पेस्ट डाला है। अब ये मैंने इसमें दो हरी मिर्चें डाली हैं जो कि बहुत कम तीखी वाली हैं, और एक चम्मच रेड चिली पाउडर डाला है जो कि कश्मीरी रेड चिली पाउडर है जिसमें तीखापन कम होता है। और साथ में हल्का सा लेमन जूस डालेंगे। लेमन जूस डालने से ना टमाटर और प्याज को बहुत ही अच्छा फ्लेवर मिलता है। आप ये आजमा के देखिए, इस तरीके से बना के देखिए, घर में आप खुद डिफरेंस महसूस करेंगे टेस्ट के अंदर। चाहे तो आप इसमें थोड़ी सी चुटकी भर चीनी भी डाल सकते हैं। लेमन जूस और चीनी से ना प्याज को एक अलग ही टेस्ट मिलता है। ये देखिए ज़्यादा पकाने की ज़रूरत नहीं है। इसमें मैंने डाला चाट मसाला करीब आधी चम्मच, और चाट मसाले की रेसिपी मैं ऑलरेडी शेयर कर चुकी हूँ। और सॉल्ट डाला है मैंने अकॉर्डिंग टू your test, आप डाल सकते हैं करीब आधा से एक चम्मच। अब इसमें मैंने बैंगन का जो कीमा किया था वो भी डाल दिया है। तो आपने देखा मसाले में मैंने अभी तक सिर्फ चाट मसाला, लाल मिर्ची पाउडर और नमक ही ऐड किया है। अच्छे से मिक्स कर लेंगे बैंगन को और प्याज टमाटर के कीमे को। साथ में धनिया डाल देंगे बारीक कटा हुआ और आधी चम्मच गरम मसाला, जो स्पेशल गरम मसाला है जिसे मैं घर में बनाती हूँ उसकी रेसिपी मैं शेयर कर चुकी हूँ, और किचन किंग मसाला वो भी आधी चम्मच डाला है। अच्छे से मिक्स कर लीजिए। ये दोनों मसाले डालना बहुत इंपॉर्टेंट है। मैंने आपको इन दोनों मसाले की रेसिपी शेयर कर दी है, लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी। और बहुत सारा धनिया डाल दीजिए, फ्रेश धनिया। ये देखिए जो baingan ka bharta है ऑलमोस्ट तैयार हो चुका है। फटाफट, बिल्कुल टाइम नहीं लगता। आप एडवांस में प्याज, टमाटर और बैंगन को रोस्ट करके फ्रिज में रख सकते हैं। करीब सात दिन तक ये ख़राब नहीं होते और जब मर्ज़ी निकाल के बना सकते हैं baingan ka bharta. दो बड़े चम्मच सरसों का तेल तेज़ गरम कर लेंगे धुआं आने तक और उसमें दो सूखी हुई कश्मीरी लाल मिर्ची, इसी मिर्ची से मैंने गार्लिक वाला पेस्ट भी बनाया था, और दो बड़े चम्मच बारीक कटा हुआ धनिया भी मैंने इसमें डाल दिया और साथ में एक चम्मच लाल मिर्ची का, कश्मीरी लाल मिर्ची का पाउडर कलर के लिए। अब ये जो बघार मैंने तैयार किया है, मिर्ची पाउडर डालते ही गैस बंद करके तुरंत बघार को हम भरते पे डाल देंगे और गर्मा-गर्म सर्व करेंगे। ये बघार आपको तभी लगाना है जब आप भरता सर्व कर रहे हो। ये देखिए बहुत ही टेस्टी भरता बनके तैयार हुआ है। एडवांस में आप इसकी प्रिपरेशन करके फ्रिज में रख सकते हैं, चाहें तो प्याज टमाटर को रोस्ट करके फ्रीज़र में भी रख सकते हैं। बहुत आसानी और टाइम सेविंग होता है कुकिंग करने में। ये देखिए भरता रेडी है। लच्छा पराठा, तंदूरी रोटी, नान या फिर बाजरे की रोटी के साथ ये बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है। प्लीज़ इस तरीके से एक बार baingan ka bharta घर में ज़रूर बना के देखिए। आप डेफिनेटली इस बैंगन के भरते के दीवाने हो जाएंगे और हर कोई जो भी आपके हाथ का बना baingan ka bharta खाएगा आपकी तारीफ़ करेगा। वीडियो को शेयर कर सकते हैं, अगर अच्छा लगा हो तो लाइक कर सकते हैं और सब्सक्राइब कर सकते हैं मेरे चैनल को। Thank you.